आप एक नामी पुलिस अफसर हैं छूटते ही गोली मारने वाले अपराधियों से लोहा लेते हैं फिर अपने अनुभवों पर किताब लिखते हैं और किताब पर बन जाती है हिटो हिट वेब सीरीज ये तो सफलता की कहानी का सुखान्त होना चाहिए था है ना? कि उनके सितारे कैसे पलट गए 1998 में वो 25 बरस की उमर में पहले अटेम्ट में IPS बन गए धेर सारे ख्वाब लेकर बिहार पुलिस जोईन की तय किया कि गैंग्स्टर को नहीं जोना है इन ही गैंग्स्टर के साथ अपनी भिडन की कहानी उन्होंने लिखी बिहार डायरीज में जो कि एक किताब है और इस पर नेट्फिक्स ने एक शांदार वेब सीरीज बनाई खाकी दि बिहार चाप्टर हो सकता है आपने से बहुतों ने देखी हो कुछ लोगों ने मिस कर दी हो इस सीरीज में दिखाया गया कि कैसे एक पुलिस अधिकारी एक कूखार गैंग्स्टर को तमाम गोली गाली चलने के बाद पकड़ने में कामियाब हो जाता है वो गैंग्स्टर जिसने बिहार के शेकपुरा जिले में आतंक मचाया हुआ था आप सोचेंगे कि उन्हें इसके लिए पैसे तो मिले ही होंगे साथ ही साथ विभाग से शाबासी भी मिली होगी पर नहीं अमित लोड़ा को सस्पेंड कर दिया गया है उन पर आरोप है कि उन्होंने साजशन ब्रिष्टाचार किया और गलत तरीके से पैसा कमाया ब्रिष्टाचार पर नजर रखने वाली बिहार पुलिस की यूनिट ने अपने ही साफसर के खिलाव एफायार दर्ज कर दी इसमें कहा गया कि सरकारी अधिकारियों को बिना अनुमती की किताब लिखने की चूट नहीं है और नहीं उससे पैसा कमाने की चूट है और अमित लोढ़ा ने यही किया इसलिए उन पर ब्रिष्टाचार का मामला दर्ज किया गया इंडिया टुड़े के रिपोर्टर को पुलिस ने बताया कि अमित लोढ़ा ने सरकारी कर्मचारी होने के बावजूद नेट्फिक्स और खाकी वेब सीरीज बनाने वाली कमपनी जिसका नाम है फ्राइडे स्टोरी टेलर प्राइवेट लिमिटेड उसके साथ बिजनस तो किया ही पैसे भी कमाई इस दोरान वो मगद रेंच में इंस्पेक्टर जनरल के पदपर तैनात थे जांच एजिंसियों ने कहा है कि इस पूरे मामले पर पहले एक रिपोर्ट तयार की गई और उसके बाद ही लोढ़ा के खिलाफ कारवाई शुरू हुई है यही नहीं उन पर काले धन को सफेद यानि की ब्लैक को वाइड करने का रोब भी लगाया गया है पुलिस ने आईजी लोढ़ा के खिलाफ दर्ज F.I.R. में साफ लिखा है गलत तरीके से कमाई करने और काले धन को सफेद करने के लिए अमित लोढ़ा ने अवैद गतिविदियों का सहारा लिया उन्होंने वैब सीरीज बनाने के लिए अपनी किताब का गलत तरह से इस्तिमाल किया ये थे F.I.R. के शम्द। काम आप कितना ही अच्छा करें लेकिन नियम कानून का तो ध्यान रखना ही पड़ेगा वरना जुतनी तेजी से शोहरत मिलती है न उससे दुगनी तेजी से जा भी सकती है मैं हूँ गर्मा कैमरे के पीछे हैं पंकश आप देख रहे हैं तिललन टाउप